खुनी दुलहन आर्थी और विकास अपने माबाप के साथ दिल्ले में रहते हैं जरनालिस्ट होने की विज़ से विकास को बहुत बार काम के लिए देऊर रात तक ऑफिस में रहना पड़ता है जिस पर ज्यादा तर आर्थी जाकर उसका इंतिजार करती रहती है इसी तरह एक रात आर्ती विकास का इंतिसार करते हुए घर की बालकने में खड़ी होती है इनकी जौब तो जैसे मेरी सौतन बन गी है मुझसे ज्यादा उसी के साथ टाइम स्पेंड करते हैं और हम यहां इंतिसार करते हुए मर जाएं अपने आप से ये सब बोलते हुए आर्ती की नजर मौले के कोने वाले घर पर पड़ती है जिसके लाइट्स ओन देखकर वो हैरान रह जाती है ये इस घर के लाइट्स कैसे ओन होसकती है यहां तो सालों से कोई नहीं रहता वो ये सोची रही होती है कि तभी उसे घर की खिड़की पर आरत की परचाई के साथ लाल चुन्नी दिखाए देती है जिसे देख आर्ती डर से चिलाने लगती है आर्ती के आवास सुन उसके घर वालों के साथ महले के लोग भी अपनी बालकरी में निकलाते है आर्ती की बात से सब उस घर की तरफ देखने लगते हैं लेकिन वहाँ कुछ नहीं होता भाबी जी लगता है अपने सपना देखा होगा मैं बालकनी में खड़ी होकर सोंगी क्या बता रही हूँ अपनी आँखों से देखा है घर की लाइट सौंती और वहाँ किसी का साया भी था अरे तुम अकसर विकास भाईया की इंतजार में देर रात तक जाकती हो न क्या पता नीन पूरी नहीं होने की वज़े से कोई ब्रह्म हुआ हो महले के सब लोग और आरती के साथ ससुर उसे समझाई ही रहे होते हैं कि अचानक उसी घर से किसी ओरत के गाने की आवाज सुनाई देती है आजा ओ मेरे प्रियतम आजा आवाज सुन सब हैरानी और कन्फूजन से उस घर की तरफ देखने लगते हैं कि तभी उन्हें लाल जोडे में औरत का साया वहां दिखता है जिसे देख पूरा महला सक्ते में आ जाता है और यह तो कोई दलान है और नहीं नहीं भूत नहीं है और फिर तो पक्का तेरी दुलन है और नहीं नहीं वो तो माई के गई है हद है पहले इस से निपट ले बाद में इस पर डिसकुशन कर ले ना बड़ा भ्रम बूल रहे थे ना अब भटी ना सब की औरो नहीं नहीं मैं किसी सुने डरता भाबी जी बूद जैसा कुछ नहीं होता या तो इस घर के मालिक यहां आ गए है यहां फिर किसे ने खाली घर देख कर कब जा कर लिया है हमें वहां जा कर देखना चाहिए बात में लॉजिक मान कर सब बाहर एकटा हो जाते हैं कि तबी विकास भी बहां पहुँच जाता है क्या बात है इतने रात को पूरा मौला यहां कैसे भूतिया दूलन की वज़े से क्या तुमारे अलावा भी कोई दूलन भूतिया हो सकती है इस भूतनी का किस्सा निपटने दो फिर तुम्हें अपनी भूतनी दिखाती हूँ अब सारे लोग मिलकर विकास को पूरी बात बताते हैं जिससे सुन वो भी उनके साथ जाने के लिए तयार हो जाता है जिसके बाद वो सब डरते हुए उस घर के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं तुम सब यहीं रुको मैं अंदर जाता हूँ अकेले जाओगे? अरो नहीं नहीं आप सब की नकली भूतनी भी तो होगे न मेरे साथ कैसा मजा कर रहा यार रुक मैं चलता हूँ साथ में क्या मैं चलता हूँ यह क्या गुवा गुपने जा रहे हैं जो मैं भी साथ चलता हूँ कहीं नहीं जाओगे तुम, यहीं मेरे पास खड़े रहो बहुत situation समझो हाँ, घर जा कर सुना ले न ये भगवान मम्मी, तुम किसकी मम्मी हो ओ, इन्हें सब कुछ अभी करना है क्या नहीं याँ पंचायत बठा देते हैं आपके परिवार के लिए इस पर मामला शान करके, अब वो लोग इदर उदर से घर के अंदर जाकने की कोशिश करते हैं उन्हें घर के अंदर लाल जोडा, सिंदूर और मंगल सुतर के साथ चारों तरफ खोन बिखरा हुआ दिखता है इसे देखकर सब की हवाईयां उड़ जाती है भाई, यह सब क्या है, अब तो मुझे भी डर लग रहा है आ गए मरने, अब तुम्हें मुझ से कौन बचाएगा उस नजारे के साथ, सोने पर सुहागे की तरफ भूतनी की आवाज सुन वो सब तुरंद वहाँ से भाग खड़े होते हैं यह सब क्या था, अब हम क्या करेंगे, हमारे महले में भूतनी आ गई, जो सब को मारना चाहती है ओ भाबी जी, मैं फिर बोल रहा हूँ, भूतनी जैसा कुछ नहीं होता मुझे तो पक्का यकीन है कि यहाँ किसी गलत इनसान ने गलत काम करने के लिए कबजा कर लिया है और लोगों को घर से दूर रखने के लिए यह सब कर रहा है तुम इतने यकीम के साथ कैसे बोल सकते हों? फिल्मों मैं सही तो दिखाते हैं हे भगवान यह फिल्म नहीं यह रियल लाइफ है हमें शांते से कुछ सोचना चाहिए सब हमारे घर चलो सब आरती के घर में इखटा हो जाते हैं रात भर आधी नेंद और बिल्कुल ना चल रहे दिमाग के साथ सब सोलुशन सोचने की बहुत कोशिश करते हैं लेकिन कुछ नहीं होता इसी तरह सुबह हो जाती है ऐसे कोई भी उपाई नहीं निकलेगा सब पूरी रात के थके हुए हैं घर जाओ थोड़ा आराम कर फ्रेश होकर फिर आ जाना उसके बाद सोचते हैं कुछ डरे सह में लोग जैसे ही अपने घर जाने लगते हैं तब ही विकास को उस घर में कोई हरकत नजर आती है जिस पर वो किसी को कुछ बताये विना चुप चाप वहां पहुँच जाता है और कुछ दिर बाद घर आकर सब को दोबारा एकटा कर उस घर के पीछे वाले खिड की पल ले जाता है विकास क्या खिल लगा रखा है ये कोई मजाग नहीं है वही तो मजाग नहीं बहुत बड़ा मजाग है अंदर देखो जैसे ही सब उस खिड़की से अंदर देखते हैं तो उनकी आँखे खुली की खुली रह जाती है मूवी की शूटिंग